हाय दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल गुरुकुल एकेडमी में। आज हम बात करेंगे इन्वायरमेंट अवेयरनेस के जो M B A M U Aligarh Muslim University के M B A I B I B F जो है या एफ एम के जो Entrance Exam होते हैं उसमें जो Environment Awareness के जो, अ, जो, जो टॉपिक है उसके बारे में, उसमें एक टॉपिक है basic feature of India economy, मतलब एक टॉपिक है, ठीक है। तो, अ, ये सब, अ, इन्वायरमेंट में ही आते हैं, ठीक है। तो उसके हम काफ़ी छोटे से इम्पोर्टेंट जो एग्ज़ाम के लिए, जो Entrance Exam के लिए काफ़ी लाभदायक हैं, ये जो, अ, ये जो ऐसे टॉपिक हैं जो एग्ज़ाम में पूछे ही जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला, अ, सम की इम्पोर्टेंस ऑफ रिमेंबर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आफ्टर इंडिपेंडेंस, ठीक, government of India introduce the policy of five years, मतलब कि स्वतंत्रता के बाद भारत सरकार ने पाँच वर्ष की योजना नीति लागू की थी, ठीक है। तो ये एक, एक, एक मतलब कि क्वेश्चन है, एक टॉपिक है जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको याद करना होगा, क्योंकि ये जो है कहीं ना कहीं पूछ देता है कि आज़ादी के बाद कितने वर्ष का प्लान, अ, जो है, अ, इंट्रोड्यूस किया गया था, भारत सरकार ने कितने वर्ष का प्लान जो है इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है, पॉलिसी। तो वो है पाँच ईयर्स प्लान जो है पॉलिसी, योजना नीति उसको बोलते हैं हिंदी में, वो पेश किया था, ठीक है। उसके बाद है India planning commission was formed in the month of March उन्नीस सौ पचास, ठीक है। तो इंडिया जो प्लानिंग कमीशन है वो मार्च उन्नीस सौ पचास के महीने में भारतीय योजना आयोग की स्थापना की गई। तो भारतीय योजना आयोग मतलब कि इंडिया प्लानिंग कमीशन की, आ, मतलब कि स्थापना कब की गई थी, फॉर्मेट कब किया गया था, वो था उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पचास मार्च के महीने में, ठीक है। तो ये आपको याद करना ही होगा, जो जो मैं टॉपिक करा रहा हूँ आप कहीं कॉपी में लेके लिख लीजिए, क्योंकि ये कोई ऐसा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि हम लोग इस तरह से नहीं, हम लोग मतलब कि उसके बेसिक जो इंपॉर्टेंस है उस एग्जाम के लिए उसके हिसाब से करा रहे हैं, ठीक है। तो ये है basic feature of India economy, ये एक टॉपिक है, ठीक है। Environment Awareness, अ, जो टॉपिक है इसमें, उसमें एक टॉपिक है इसमें और, और बाकी सारे टॉपिक हैं, जैसे मान लीजिए कि एक हो गया नेशनल इनकम एंड डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, कैपिटल एंड मनी मार्केट्स हो गया, इस तरह से काफ़ी टॉपिक है। तो ये दो तीन टॉपिक हैं जो मैं बारी बारी से आपको कराता जाऊंगा, एक एक टॉपिक क्लियर करूंगा। तो अभी जो है feature of India economy, India economy, ठीक है। अब आगे चलते हैं, ये है planning era of India started since first April उन्नीस सौ इक्यावन, ठीक है। The time periods of India five years plans were not determined by general rule of five years principle, ठीक है। We here we mentions the time periods of different plans of India, मतलब इसका मतलब ये होगा कि plan, planning era, era of India का मतलब, एरा का मतलब हो गया E R A, era, era मतलब होता है इतिहास का कालखंड, या काल होता है या वर्ष होता है, ठीक है। तो यही है planning era of India started since first April उन्नीस सौ इक्यावन। मतलब भारत का जो नियोजन काल है एक अप्रैल उन्नीस सौ पचास इक्यावन को है, ठीक है, शुरू हुआ था। तो, अ, फर्स्ट अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को क्या शुरू हुआ था, तो भारत, भारत का नियोजन काल शुरू हुआ था, मतलब प्लानिंग एरा ऑफ इंडिया, मतलब काल, काल मत काल भी बोल सकते हैं, एरा को हम क्या बोलते हैं, काल बोलते हैं, इंडिया को भारत बोलते हैं, और प्लानिंग मतलब हो गया नियोजन भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, the time periods of India five years plans were not determined by general rule of five years planning principle, ठीक है। तो इसमें यह है कि भारतीय पंचवर्षीय योजना के समय विधि इसके अनुसार निर्धारित नहीं की गई थी, ठीक है। ये एक चीज़ है, इसमें आपको ये याद रखना होगा। Here, here we, we mention the time periods of different plan of India, ठीक है। ये है, ठीक है, कि पाँच वर्ष के सिद्धांत का सामान्य नियम यहाँ पर भारत की विभिन्न योजनाओं के समय काल का उल्लेखित करता है, ठीक है। ये है चीज़। तो ये आपको पॉइंट्स लिखना होगा और याद करना होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछता ही है कि planning era of India started since, तो फर्स्ट अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन आपको बोलना होगा। इंडिया प्लानिंग कमीशन तो मार्च उन्नीस सौ पचास, ये आपको देना होगा, फॉर्मेट, फॉर्मेट भी पूछ देगा, ठीक है। तो first five years plan from उन्नीस सौ इक्यावन टू उन्नीस सौ छप्पन, तो आपको ये याद रखना होगा कि जो फर्स्ट प्लानिंग की गई थी पंचवर्षीय योजना, प्रथम पंचवर्षीय योजना की जो प्लान मतलब कि कब शुरुआत की गई थी, तो उन्नीस सौ इक्यावन टू उन्नीस सौ छप्पन, मतलब कि उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक था, ठीक है। फिर सेकेंड पंचवर्ष फाइव इयर्स प्लान, मतलब कि से द्वितीय पंचवर्षीय योजना, मतलब मैं हिंदी में बताता चलता जा रहा हूँ कि हिंदी वाले बच्चे भी थोड़ा बहुत समझ जाएंगे। तो जो द्वितीय पंचवर्षीय योजना लागू हुआ था वो उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ के बीच में लागू हुआ था, सेकेंड फाइव इयर्स प्लान, ठीक है, उन्नीस सौ छप्पन टू उन्नीस सौ इकसठ, ठीक है। Third year plan and from उन्नीस सौ इकसठ टू उन्नीस सौ इकसठ टू उन्नीस सौ छाछठ, जो थर्ड प्लान था वो कब था, उन्नीस सौ इकसठ टू उन्नीस सौ छाछठ, मतलब इनके बीच में गैप नहीं है। आपको ये याद रखना होगा कि उन्नीस सौ इक्यावन से चालू हुआ है, उसके बाद थर्ड तक गया है, तो इनमें पाँच वर्ष का आप रखेंगे तो ये हो गया, पहला जो हो गया उन्नीस सौ छप्पन हो गया, क्योंकि फाइव ईयर्स हो गया इसके बीच में। फिर उन्नीस सौ छप्पन से आप अगर रखते हैं तो इसमें जाएगा छः, पाँच वर्ष तक, तो उन्नीस सौ इकसठ हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आपको रखना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ उन्नीस सौ थर्ड वाला दिख रहा है कि उन्नीस सौ इकसठ टू उन्नीस सौ छाछठ, ठीक है। इसमें आ, कितने साल का है, फाइव ईयर्स का भी है, इसमें फाइव ईयर्स है, ठीक है। लेकिन अब देखिए कि बीच में क्या हुआ कि थोड़ा सा जो आ, आपने सुना होगा हिंदुस्तान पाकिस्तान का भी युद्ध हुआ था, उसमें आ, ये जो पंचवर्षीय योजना था उसे डिले कर दिया गया था। तो उसमें क्या आया था, प्लान हॉलीडे आया था या एनुअल प्लान आया था फ्रॉम उन्नीस सौ छाछठ टू उन्नीस सौ उनहत्तर, मतलब दो साल का था। तो इसे हम हिंदी में ये बोलते हैं योजना अवकाश। प्लान हॉलीडे को क्या बोलते हैं, योजना अवकाश, या एनुअल प्लान्स को बोलते हैं वार्षिक योजना, ठीक है। फ्रॉम मतलब कि उन्नीस सौ छाछठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक था। तो जो प्लान हॉलीडे अगर पूछता है कि प्लान हॉलीडे कितने सन में था, तो उन्नीस सौ छाछठ टू उन्नीस सौ उनहत्तर, मतलब कि उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक था। एनुअल प्लान हो या प्लान हॉलीडे, उसी को बोलते हैं, मतलब कि प्लान हॉलीडे को बोलते हैं योजना अवकाश और एनुअल प्लान को बोलते हैं वार्षिक योजना, ठीक है। फोर्थ फाइव इयर्स प्लान जो था उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद उन्नीस सौ चौहत्तर में ही था, ठीक है। इसके बाद योजना अवकाश के बाद मतलब प्लान हॉलीडे के बाद चौथा फाइव इयर्स प्लान चला, ठीक है। तो उन्नीस सौ उनहत्तर तो उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर दो साल तो प्लान हॉलीडे ही था। इसमें प्लान हॉलीडे, प्लान हॉलीडे पूछता ही है आपको, ये इंपॉर्टेंट याद रखना होगा, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आपको ये इंपॉर्टेंट याद रखना ही होगा। उसके बाद है फिफ्थ ईयर्स प्लान, ठीक है। फिफ्थ ईयर्स प्लान जो था वो उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ उनहत्तर अठहत्तर तक था। तो इसमें आपको ये एक चीज़ याद करेंगे तो इसमें ये है कि पहला जो फोर्थ वाला था वो चार साल का, पाँच साल का था, लेकिन पांचवा जब चालू हुआ तो वो चार साल ही चलाया गया, क्योंकि उसके बाद रोलिंग प्लान आ गया, क्योंकि तख्ता पलट हो गया यहाँ पे, तो उसके बाद रोलिंग प्लान आ गया। रोलिंग प्लान इसको बोलते हैं, जो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है, यहाँ पे आपको रोलिंग प्लान दिख रहा होगा। और उसके बाद क्या है, रोलिंग प्लान जो है आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। फिर उसके बाद आता है उन्नीस सौ, रोलिंग प्लान क्या कब से कब तक था, तो उन्नीस सौ सत्तर से उन्नीस सौ अस्सी के बीच में था, मतलब कि आ, कम से कम दस साल के बीच में था ये रोलिंग प्लान, सत्तर से अस्सी के बीच में, ठीक है। उसके बाद क्या है, six year five years plan चला। उसके बाद क्या है, उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ पचासी, फिर पाँच वर्ष का योजना चालू हो गया। फिर सेवन था पचासी से नब्बे, फिर एट था बानवे से संतानवे, ठीक है। फिर बारहवां जो चला उसमें ये था कि दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह के बीच में चला। उसके बाद जो है इसमें गवर्नमेंट ऑफ मोदी का सरकार आ गया, मतलब कि मोदी गवर्नमेंट का आ गया, ठीक है। तो मोदी जो है आज के हमारे अब, अब के जो प्रधानमंत्री हैं उनका उसके बाद आया था। इसी, इसे जो योजना मतलब कि आपने यहाँ पे जो चीज़ देखा है, फाइव इयर्स जो प्लान था इसको हटा के उन्होंने इंडिया प्लानिंग कमीशन वाला जो था इसको हटा के उन्होंने नीति आयोग की स्थापना कर दी, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा इस, इसमें मतलब कि सम इम्पोर्टेंट कंसेप्ट आपको दिख रहे होंगे, तो सम इम्पोर्ट सम इम्पोर्टेंट कंसेप्ट को हम थोड़ा सा देख लेते हैं। प्राइमरी सेक्टर के बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। प्राइमरी सेक्टर के बारे में, तो प्राइमरी सेक्टर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, प्राइमरी सेक्टर यहाँ पे है। तो दिया है कि primary sector includes agriculture, forestry and fisheries हो गया, and hunting, mining and and उसके बाद क्वेरी, क्वेरी ईटीसी। मतलब कि आपको ये याद रखना होगा कि कौन कौन से हैं। तो सबसे पहला प्राइमरी सेक्टर में पूछे जाते हैं कि प्राइमरी सेक्टर में कौन कौन से आ, आते हैं, ठीक है। प्राइमरी क्षेत्र में कौन कौन से आ, आ, कौन कौन से जो है क्या बोलते हैं उसको उद्योग शामिल है, ठीक है, शामिल है, इंक्लूड्स है। तो आपको इंक्लूड्स पूछता है, अगर प्राइमरी सेक्टर इंक्लूड्स तो उसमें एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री, Fisheries, hunting, mining and quarry, ठीक है। तो ये चार चीज़ आपको याद रखना है कि ये प्राइमरी सेक्टर में है। और सेकेंडरी सेक्टर बोलता है तो इसका मतलब ये है कि सेकेंडरी सेक्टर में आपको ये अगर पूछता है तो आपको सीधा सीधी ये रखना है कि इंडस्ट्री है, कंस्ट्रक्शन है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन है एंड गैस है। तो कंस्ट्रक्शन और इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन हो गया, गैस हो गया एंड वाटर सप्लाई ईटीसी हो गया, ठीक है। तो सेकेंडरी सेक्टर में आते हैं। अगर सेकेंडरी सेक्टर इंक्लूड्स इंडस्ट्री हो गया, कंस्ट्रक्शन हो गया, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन हो गया एंड गैस हो गया या वाटर सप्लाई हो गया। तो मतलब कि इसका मतलब हिंदी में ये होता है कि द्वितीयक क्षेत्र में उद्योग निर्माण हो गया, विद्युत उत्पादन हो गया, गैस हो गया, जल आपूर्ति आदि शामिल है, ठीक है। टर्टियरी सेक्टर में आते हैं includes trades, transport, banking and insurance. Trade हो गया, ट्रांसपोर्ट हो गया, बैंकिंग हो गया, insurance, communication and social and personal service, ठीक है। Social and personal service, service के मतलब ये हो गया व्यक्तिगत सेवाएं एंड शामिल है, मतलब कि इसमें सामाजिक और व्यक्तिगत सेवाएं शामिल हैं। तो तृतीयक क्षेत्र से सीधा सीधी कह लीजिए कि ये जो है परिवहन से है, बैंकिंग से है, बीमा संचार से है एंड सामाजिक एक एंड व्यक्तिगत, अ, सेवाएं शामिल हैं इसमें। और प्राथमिक क्षेत्र आप मान लीजिए तो उसमें उद्योग हो गया, अरे हाँ, प्र-, प्राथमिक क्षेत्र हो गया, उसमें मान लीजिए कृषि है, वानिकी बोलते हैं इसको, फॉरेस्ट्री को, ठीक है, मतलब कि वन उद्योग हो गया। एंड फिशरीज को बोलते हैं, आ, उसको बोलते हैं हम लोग क्या बोलते हैं, मछली पालन बोलते हैं या मछली पकड़ना बोलते हैं, मछली उद्योग भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या हो गया कि उसके बाद है इसमें, अ, प्राइमरी में हंटिंग मतलब शिकार करना हो गया, माइनिंग एंड क्वारी मतलब ये हो गया कि खनन एंड उत्खनन इसमें शामिल है, ठीक है। और आप ये यहाँ तक हो गया। अब उसके बाद हम लोग थोड़ा सा ये जो है डेफिनेशन ऑफ अंडर डेवलपमेंट कम्युनिटी, ये कोई आपके काम का चीज़ नहीं है, तो हम लोग सीधा सीधी इस पे आते हैं। तो ये है characteristics of India economy as an under development economy, ठीक है। पहला है आपको लोग को सीधा, ठीक है, तो पहला है इसमें कि लो पर कैपिटा इनकम हो गया, मतलब कि इसमें ये है कम प्रति व्यक्ति आय। तो जब कम प्रति व्यक्ति आएगा तो वो कौन से इकोनॉमी में आता है, इंडिया इकोनॉमी जो है वो, वो अनडेवलपमेंट इकोनॉमी में आता है, अंडर डेवलपमेंट इकोनॉमी इसको बोलते हैं, ठीक है। तो दिस, उसके बाद आता है, उसके बाद सेकेंड आपको दिख रहा हो तो प्रेडोमिनेंस, आपको दिख रहा हो सेकेंड वाला प्रेडोमिनेंस ऑफ एग्रीकल्चर, मतलब कृषि की प्रबलता हो जिसमें, ठीक है। उसके बाद थर्ड है too much dependence of primary sector, मतलब कि प्राथमिक क्षेत्र पर बहुत अधिक निर्भरता हो, ठीक है, too much dependence of primary sector, ठीक है। Inequality in income and wealth distribution, ठीक है, तो इसमें है आय और धन का वितरण में असमानता हो, ठीक है। हैवी पॉपुलेशन प्रेशर, तो मतलब कि भारी जनसंख्या का दबाव हो। उसके बाद है low rate of saving and investment, मतलब इसमें है बचत और निवेश की कम दर हो।
Low rate of saving and investment. तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड शेयर करना मत भूलिएगा। और ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंस है जो आपको इसमें एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। ओके दोस्तों, thank you.